अलो गाईस आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आप भी फ्री फायर मैक्स गेम खेलते हो और आपको भी यह प्रॉब्लम आ लिए के लिए के लिए अनेबल टू रिट्राइब इन्फॉरमेशन यो अनेबल टू रिट्राइब ऐसा कुछ लिखाता है बलब जो भी आप गे तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए सबसे पहले हमें क्या गरना है हमें अपनी डिवाइस की सेटिंग है इसको ओपन कर लेना है सेटिंग ओपन करने के बाद हमें यहां पर जाने है कनेक्शन और शेरिंग वाली सेस्टिंग में स्क्ड्रॉल डउन करने पे एक ओपšिन देखेगा का इस में ऐसको घृप सीघजी पर जेकर आपको मैंनेज आप स्का अप्शिन देखेगा इस पर क्लिग करना है मनेज आने के बाद हमें क्या करना है राइट साइड टो पे थ्री डोट्स दिखेगे इनप इंपे क्लिक करने के बाद यहां पे लिखाएगा reset app preferences का इनपे क्लिक करने के बाद यहां पे अपने app को reset कर दिजिगा reset करने के बाद हमें क्या करना है हमें यहाँ पे जिस भी एप में problem आ रही थी उसको simply हमें क्या करना है उसको open कर लेना है example के लिए मैं कोई और एप open कर लेता हूँ तो आपको जिस एप में problem आ रही है आपको एप को open कर लेना है उस app को open करने के बाद सबसे पहले उसकी storage पर आना है, storage पर आने के बाद storage का clear catch कर देना है, storage का clear catch करने के बाद हमें के करने हैं, उसकी app permission पर जाना है, तो app permission पर आने के बाद सारी permission one by one enable कर देनी है, और ध्यान रखना है कि कोई भी permission deny नहीं करनी है, सारी permission enable करने के बाद हमें ज same to same one by one enable कर देनी है यह सब करने के बाद हमें नीचे scroll down करना है नीचे scroll down करने पर एक option देखेगा restrict data usage का तो आप जैसे इस पर click करोगे यहाँ पर आपको देख जाएगा wifi और mobile data तो इन दोनों को enable कर देजेगा इन दोनों को enable करने के बाद आपको नीचे scroll down करने और यहाँ पर एक option देखेगा clear default इस पर click करने और सास में आपने आपको एक बार four stop कर दीजेगा four stop करने के बाद एक बार अपने device को restart किजेगा और restart करने के बाद एक बार try किजेगा आपकी जो problem है वो solve हो जाएगी तो thank you guys